अधिकमास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आपाए अधिकमास की अमावस्या जब अधिकमास और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत ज्यान देने बादी बात है राजा नल का गया हुआ धन अपिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोट नाग के डसने से जो सरीर विगड गया था कैंसर जैसा रोग हो किड़नी लीवर जैसा रोग हो सरीर मैसरे सिस हो गया गुड़ने डाक्टर ने पढ़िया बदलना पड़ेंगे का मर्दु भरही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी जिन्दगी का तुक हो कैसा विकश्ट हो समझना हो जितना दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया होगा उसे जादा तुक तम्यंति और राजनल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर भटका साप डस लिया शरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बाप कि साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा में करपा कर दी अब समझिएगा जिसके पास से पूरी सत्ता चलीगी वेभाव चले गया राज चले गया भाई ने सब को छोड़ा के रख लिया सबीर भी बेकार है सबीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा है और पूर अब उसके ध्यान के पत्नी दम्यंती ने कहा है पत्नी कह रही है पत्नी दम्यंती कह रही है शिव की अराधना करते हैं दोनों चलों और दम्यंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर संकर किया राधन का इतनियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस बना अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जम के बुलदरा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा है कर से चलो तो जोटे के ओपर लोटा हो तो डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जिंदगी के सुपर डवल कर देगा पता ही ने खड़ा है मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में तेहली पर चड़ने से पहले तो हांक में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महादयों को धार चड़ा है तो याज तुम्यंति और नल ने नियब बना गिया अब इनको मालूम नहीं पड़ा कि सालो निकल गए निकलते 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 इनको नहीं मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे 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 करते करते सावन के सावन के पंदरा दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन अधिक मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पूर्ण है पूरा अच्छा चलो तुम लोग या मेनपूरी में रहते हो तो गिराची जाते हो तो वरदन कौन जाता है जाते हो आप लोग अब रखिये तो वहाँ पर अमावस्या फूर्ण निमां को लोग भंडार करें चलाज के दिन और श्राश तो ने चलाते हो तो पूर्ण को बनाख्यों चलाते है इन्ने कौन सी कथा सुन रखिए कि मामावस्या पूर्णीमा को बंडारिक्रों मवस्या क्या संकर कभाता गया शिभका उपासा किया शिभका और अगड़दानी का पहगता में नारेन क भगता किया उसको कुछ खिला दो उसका मुझ जुटा करा दो आखिक कारण किया बड़े-बड़े घरों में ब्रहामन को निमंतन दिया आता है अमावस्या अधिक मास के तीस दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिश चालू सावन बापिश चलू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा मेरी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दोसो पांसो रु क्याम होगा सावन पापिश चालू होगा उस दिन देटिस कोटी देवता है या च्छकंधर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं संफदा देते हैं वेभग देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी क जानवर परन की गठाबाची यह पहले है उसमें कनेर के फूल का विदर्शन करायाता है यह रोड के चाधा तर लोग ये कनेर का जो फूले ना रोड के बीच में लगा ज़ी ने खाथा पश्य ने खाता जहरी ला जता होता है पीले कलरगा होता है लंबा काम भी कूच नही करने के लिए जानवत भी नहीं करने के लिए इनको अंदाजा नहीं है कि आज दूसरे दिन सावन का पापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि 33 स्कोटी देवत अपना भट्टार भुताने के लिए तयाद रहे हैं अमसे लोग करें तो गुरुजी आपने सीहोर की जो कवड यात्र रखी वो 16 अगस्त को रखी जिस दिन अधिक मास का विराम है और दूसरे दिन बापिस सावन चलू है कम से कम संडे को रखना था रविवार को रखना था तो लोग जादा आते बहुसते हमने का में लोगों से मतलब नहीं हमें सन्जोक से मतलब है जिस दिन बाबा को जल चड़ेगा कनेर का फूल चड़ेगा उस दिन पाबा मेरा कुबर भंडारी कितना दे जाएगा ये किसी को नहीं मालोगा उस दिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा ये अंदाजा नहीं है उस दिन कावड यात्रा का जल भर कर हमने सीहर से रखी 10 किलोमेटर ये आपको भी निवेदाने आज जो जो फिरी हो जो के पास समय हो और जिसने जिन्दगी में एक वार कुबरेश्वर बाबा की कावड ना भरी हो को सुलागस दिन खुद्भार बढ़ना चाहिए सुलागस तो को सुबहां नो वजे सीवन कंवया का जल लेकर बाबा कुवेर बंटाने को 10 किलोमेटर पूर सी 10 किलोमेटर की तुरी बढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए दो हाथ में सुंदर या तो कि अम पुक्षप मालूम नहीं है कि कानेर पुष्प चड़ा अगось इंको ना मिला उस दम्यंति न प्रपश्च नल को पुष्प देवदी देव महादेव को समर्पित करा हुआ पुष्प नीचे गिर गया नीचे गिरा तो गिरता हुआ पुष्प अशुक सुंदरी वाली जगह पर जाकर डिक गया तब अशुक सुंदरी ने देवदी देव महादेव से कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है यह पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया यह इस्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 23 को की देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलकर जब पुन्य दिया ओर ने धन लीया था व पापिस राजनल को अप्र संपतावान फिर वेवहोबान हो गया यह भीडा कि ति दीह हो गया कि अभिया किर ऑभभान हो गया अब्या किसमे देवतियों ह जब अब इसे तुम्हारे